गुड मॉर्निंग बच्चों, आज की इस वीडियो सेशन में हम लोग वायसराय से संबंधित बात करेंगे। आज की इस वीडियो सेशन में हम लोग ये देखेंगे कि 1899 से लेकर के 1821 तक के बीच में भारत में कौन-कौन से वायसराय हुए और उनके कार्यकाल के दौरान भारत में कौन-कौन सी महत्वपूर्ण घटनाएं घटी। हमें केवल महत्वपूर्ण घटनाओं को ही लेकर चलना है। घटनाएं तो काफी हैं, लेकिन हमारा इस वीडियो सेशन का संबंध केवल महत्वपूर्ण घटनाओं से है। इसके पहले भी है ना वायसराय से संबंधित बात कही गई थी। ये वीडियो उसी वीडियो का कंटिन्यूएशन है। तो आज की इस वीडियो सेशन में हम लोग ये देखेंगे कि वायसराय लॉर्ड CURZON से लेकर के है ना, वायसराय लॉर्ड CURZON से लेकर के है ना लॉर्ड CHEMSFORD, लॉर्ड CHEMSFORD के कार्यकाल के दौरान भारत में कौन-कौन सी घटनाएं घटी। ठीक है, लॉर्ड CURZON का जो कार्यकाल है ये 1899 से लेकर के 1905 तक का है। और जो लॉर्ड CHEMSFORD जो भारत के अंदर जो वायसराय बनकर आए, इनका कार्यकाल जो था वो 1916 से लेकर के 1921 के बीच का था। तो चलिए इस वीडियो सेशन की शुरुआत करते हैं, जो कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। ये जितने गवर्नर जनरल और वायसराय की जो सीरीज है, इनसे काफी और काफी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज का जो फर्स्ट हमारा जो वायसराय होंगे वो होंगे लॉर्ड CURZON. जैसे कि मैं बताया हूं, इनका कार्यकाल जो है वो 1899 से लेकर के और 1905 तक का है। देखिए लॉर्ड CURZON से संबंधित दो बात इंपॉर्टेंट है आपके लिए। देखिए भारत में जो भी वायसराय हुए, ठीक है ना, उनमें सबसे कम उम्र के जो वायसराय थे वो लॉर्ड CURZON थे। तो लॉर्ड CURZON के बारे में इंपॉर्टेंट बात क्या है कि CURZON सबसे कम उम्र के वायसराय हुए, यंगेस्ट, सबसे कम उम्र के ये वायसराय हुए भारत के अंदर। चलिए दूसरा, लेकिन इनके साथ एक निगेटिव बात क्या रहा कि भारत के ये सर्वाधिक अलोकप्रिय, भारत के सर्वाधिक ये बदनाम, ठीक है ना, ये वायसराय साबित हुए। ये भी इंपॉर्टेंट बात है। तो CURZON जो थे वो भारत के सर्वाधिक, भारत के सर्वाधिक, ठीक है ना, अलोकप्रिय, लोकप्रिय का भी अपोजिट, ठीक है ना, अलोकप्रिय ये वायसराय हुए। जबकि सर्वाधिक जो लोकप्रिय जो वायसराय थे, अगर इसके हम उल्टे बात करें तो सर्वाधिक जो लोकप्रिय वायसराय हुए भारत के अंदर में, ठीक है ना, इंग्लिश जो वायसराय थे वो लॉर्ड रिपन थे। चलिए हर चीज को हम लोग लेके चलते हैं, वो लॉर्ड रिपन थे। ये तो चलिए, ये तो लोकप्रिय और अलोकप्रिय वाली बात हो गई। अब हम देखेंगे कि लॉर्ड CURZON के कार्यकाल के दौरान भारत में कौन-कौन सी इवेंट्स घटे, कौन-कौन सी घटनाएं घटी। तो सबसे पहले 1900 में, ठीक है ना, सबसे पहले 1900 में क्या हुआ, नॉर्थ वेस्ट, ठीक है ना, फ्रंटियर प्रोविंस, जिसको हम लोग कहते हैं पश्चिमोत्तर, जिसको हम लोग कहते हैं पश्चिमोत्तर प्रांत सीमा, ठीक है ना, का गठन किया गया, ठीक है ना, का गठन किया गया, ठीक है ना। नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस का गठन हुआ ये 1900 ईस्वी में। ये इंपॉर्टेंट घटना थी लॉर्ड CURZON के कार्यकाल की। चलिए सेकंड घटना क्या थी वो लॉर्ड CURZON के कार्यकाल की, कि 1902 ईस्वी में, अब हम ये दूसरी घटना को देखने जा रहे हैं हम लोग, ठीक है ना, पुलिस आयोग का गठन किया गया, ठीक है ना। लॉर्ड CURZON के कार्यकाल में, है ना, 1902 ईस्वी में पुलिस आयोग का गठन किया गया, ठीक है ना। और इसके जो अध्यक्ष थे, ये किसकी अध्यक्षता में ऐसा किया गया, तो एंड्रयू फ्रेजर, ठीक है ना, एंड्रयू फ्रेजर की अध्यक्षता में, आप इसको बहुत सिंपल भाषा में समझ सकते हैं, एंड्रयू फ्रेजर की अध्यक्षता में, है ना, पुलिस आयोग का गठन किया गया। चलिए फिर 1902 में ही एक रैले कमीशन, रैले कमीशन का संबंध किससे, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल। रैले कमीशन का संबंध जो है वो मतलब विश्वविद्यालय की शिक्षा से, उच्च शिक्षा से है। तो 1902 में ही एक और बात हुआ, लॉर्ड CURZON के कार्यकाल में रैले कमीशन का गठन किया गया। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारे कमीशन जो ब्रिटिश काल में बने इनसे रिलेटेड आपको सवाल मिलेंगे। तो रैले कमीशन का संबंध किससे है, तो उच्च शिक्षा, या आप उसको विश्वविद्यालय भी कह सकते हैं, उच्च शिक्षा एवं विश्वविद्यालय से है। इसका भी गठन आ, मतलब लॉर्ड CURZON के कार्यकाल में किया गया। चलिए अब हम बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। 1903 ईस्वी में क्या हुआ, हम लोग साल दर साल हम लोग घटना को देख रहे हैं। 1903 में देखिए दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया, सेकेंड दिल्ली दरबार। देखिए दिल्ली दरबार टोटल कितने अभी तक आयोजित हुए, देखिए वायसराय के शासनकाल में, या हम यूं कहें कि ब्रिटिश जो इंपायर था, है ना, भारत में, तो उसके पूरे शासनकाल के दौरान कितने दिल्ली दरबार हुए, तो तीन दिल्ली दरबार हुए, ठीक है ना। एक जो दिल्ली दरबार हुआ वो 1877 में हुआ था लिट्टन के कार्यकाल में। जो दूसरा दिल्ली दरबार हुआ वो 1903 का दिल्ली दरबार हुआ, ठीक है ना, CURZON के कार्यकाल में। और जो तीसरा जो दिल्ली दरबार हुआ था ये 1911 में, है ना, लॉर्ड HARDING के कार्यकाल में ये दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था, जिसे हम अभी आगे देखेंगे। तो जो 1903 का जो दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था ना, ये जेम्स, है ना, इसको आप ऐसे समझिए, सॉरी जेम्स नहीं एडवर्ड, जेम्स नहीं एडवर्ड, सॉरी, ठीक है ना, एडवर्ड सप्तम, आप इसको ऐसे समझिए, एडवर्ड एडवर्ड सेवेंथ, ठीक है ना, के राज्यारोहण के सम्मान में, ठीक है ना, एडवर्ड सेवेंथ के राज्यारोहण के, मतलब दिल्ली, कहने का मतलब है कि जो ब्रिटेन में जो राजा बनते थे, ठीक है ना, तो उनके सम्मान में ब्रिटेन में राजा बने। हालांकि एडवर्ड जो सेवेंथ थे वो भारत में वो दौरा नहीं किए थे, लेकिन ये जो चूंकि ब्रिटेन में इनका राज्यारोहण हुआ था तो उसी के सम्मान में लॉर्ड CURZON ने 1903 में दिल्ली दरबार का आयोजन किया था। हालांकि वो एडवर्ड जो सेवेंथ थे उन्होंने भारत का दौरा नहीं किया था, हाँ उन्होंने अपने प्रतिनिधि को भेजा था इस दरबार में। लिटन के कार्यकाल में भी यही हुआ था, है ना, वहां के जो राजा थे उनके सम्मान में ये दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था, ठीक है। तो चलिए इंपॉर्टेंट बात क्या है कि उन्नीस सौ तीन में दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया। भारत में वैसे तीन दिल्ली, दिल्ली दरबार लगे, अठारह सौ सतहत्तर में लिटन के कार्यकाल में, उन्नीस सौ तीन में CURZON के कार्यकाल में जो इंपॉर्टेंट है, और अभी आगे देखेंगे उन्नीस सौ ग्यारह में लॉर्ड HARDING के कार्यकाल में। चलिए, तो ये दिल्ली दरबार की मामला जो लॉर्ड CURZON के कार्यकाल में घटित हुआ वो उन्नीस सौ तीन में घटित हुआ। चलिए हम आगे बात को देखते हैं, और ये किसके सम्मान में, हमें ये भी समझना है, एडवर्ड the seventh के सम्मान में हुआ था। चलिए उन्नीस सौ चार में अब क्या हुआ, थोड़ा उसको देखा जाए, ठीक है ना। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया गया, ठीक है ना, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित हुआ। ये सारी जो घटनाएं हैं ये लॉर्ड CURZON के कार्यकाल की है, ठीक है ना। उन्नीस सौ चार में ही एक और बात हुआ, प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम, मतलब स्मारक के संरक्षण में भी CURZON ने रुचि दिखाई, ठीक है ना। तो इसको हम ऐसे समझते हैं, प्राचीन स्मारक, प्राचीन स्मारक, ठीक है ना, संरक्षण अधिनियम लाया उन्नीस सौ चार में। प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम लाया गया उन्नीस सौ चार में। चलिए आगे की फिर घटनाओं को देखते देखिए उन्नीस सौ पांच में सर्वाधिक जो बदनाम, सर्वाधिक अलोकप्रिय, सर्वाधिक डिजास्ट्रस है ना जो स्टेप लिया गया लॉर्ड CURZON द्वारा, वो था बंगाल विभाजन। उन्नीस सौ पांच में, ठीक है ना, बंगाल विभाजित हो गया सोलह अक्टूबर, ठीक है ना, उन्नीस सौ पांच को बंगाल वाज डिवाइडेड। तो बंगाल विभाजन का जो वर्ष था वो उन्नीस सौ पांच था, तारीख दे दे तो सोलह अक्टूबर, ठीक है ना। ये बंगाल विभाजन, ये मतलब समझिए कि ये सर्वाधिक ये गलत स्टेप उठाया गया था लॉर्ड CURZON द्वारा। चलिए आगे देखते हैं कि उन्नीस सौ पांच में एक और चीज का गठन किया गया, भारतीय रेलवे बोर्ड। भारतीय रेलवे बोर्ड, आज जो रेलवे बोर्ड हम लोग जो सुनते हैं, इसका एक्चुअल गठन हुआ था उन्नीस सौ पांच ईस्वी में लॉर्ड CURZON के समय में। भारतीय रेलवे बोर्ड का गठन किया गया लॉर्ड CURZON के कार्यकाल में उन्नीस सौ पांच ईस्वी में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए एक और इंपॉर्टेंट घटना घटी कि पूसा में, पूसा देखिए उस समय बिहार में जो पूसा था उसमें भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र की स्थापना हुई, लेकिन उन्नीस सौ चौंतीस में जो भूकंप आया तो यहाँ जो समस्तीपुर के पास जो पूसा है, यहाँ से जो कृषि अनुसंधान संस्थान उठ करके दिल्ली के पूसा में चला गया। पूसा बिहार में भी है, पूसा दिल्ली में भी है। तो वर्तमान समय में ये जो कृषि अनुसंधान केंद्र है पूसा में, ये दिल्ली में है, ये बिहार के समस्तीपुर में नहीं है। बिहार के समस्तीपुर में राजेंद्र है ना कृषि केंद्रीय विश्वविद्यालय का ये मतलब उसी का नाम बदल करके जो बिहार में जो पूसा कृषि अनुसंधान केंद्र था, आज के डेट में वो है राजेंद्र, ठीक है ना, कृषि केंद्रीय विश्वविद्यालय। तो चलिए पूसा में क्या हुआ, पूसा में ठीक है ना, कृषि अनुसंधान केंद्र का गठन किया गया। कृषि अनुसंधान केंद्र का, ठीक है ना, गठन किया गया या स्थापना किया गया। उस समय जो पूसा था वो बिहार का पूसा था। जो लॉर्ड CURZON के समय के जो पूसा था ना, वो बिहार का पूसा था। वर्तमान में ये दिल्ली में है। वर्तमान में ये जो पूसा है ना, ये दिल्ली में है। आप थोड़ा कंफ्यूजन ना हो। जो लॉर्ड CURZON ने, है ना, जो पूसा में जो कृषि अनुसंधान केंद्र का स्थापना कराया था वो बिहार का पूसा था। लेकिन 1934 के भूकंप के बाद यही जो अनुसंधान केंद्र है वो दिल्ली के पूसा में स्थापित हो गया। तो बिहार में जो भवन थे, पूसा के जो बिहार में भवन थे, तो वहां पर वर्तमान समय में बिहार में वो क्या खुल गया, यहां पर क्लियर कर देना चाहता हूं। वर्तमान समय में वो चीज क्या है, राजेंद्र, ठीक है ना, कृषि, ठीक है ना, वो केंद्रीय विद्यालय, केंद्रीय सॉरी विश्वविद्यालय, केंद्रीय, ठीक है ना, विश्वविद्यालय। चलिए, तो ये जो चीज थे ये लॉर्ड CURZON के कार्यकाल के चीज थे। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। लॉर्ड CURZON के बाद आए लॉर्ड MINTO। लॉर्ड MINTO है ना, दस सेकेंड, और इनका जो कार्यकाल था 1905 से लेकर के 1910 के बीच का था। चलिए इनके कार्यकाल की इंपॉर्टेंट घटनाएं क्या है देखते हैं। अब तो बंगाल विभाजन तो लॉर्ड CURZON के कार्यकाल में हो चुका था। अब जो आंदोलन हुए है ना, बंग भंग जो विरोधी आंदोलन हुए वो लॉर्ड MINTO के कार्यकाल में हुए। तो पहला इसमें क्या हुआ, स्वदेशी आंदोलन हुआ, स्वदेशी आंदोलन शुरू हो गया, ठीक है ना। चलिए और क्या हुआ, बंग भंग, वही चीज है, बंगाल विभाजन है ना, विरोधी आंदोलन शुरू हो गए, विरोधी आंदोलन शुरू हो गए, मतलब स्वदेशी आंदोलन और बंग भंग विरोधी आंदोलन एक ही चीज है, ठीक है। दूसरा चीज क्या हुआ, ये घटना थी 1906 की। 1905 में तो ये बंगाल विभाजन करके चले गए, लेकिन 1906 में बंग भंग विरोधी आंदोलन शुरू हो गया और उसी से रिलेटेड है स्वदेशी आंदोलन। चलिए फिर देखते हैं कि 1906 में एक और घटना हुई है ना, मुस्लिम लीग की स्थापना हुई, मुस्लिम लीग की स्थापना हुई, ठीक है ना, आगा खां द्वारा, आगा खां द्वारा मुस्लिम लीग की स्थापना हुई आगा खां द्वारा। 1907 की घटना देखते हैं क्या हुआ है ना, सूरत अधिवेशन हुआ, इसमें कांग्रेस का सूरत अधिवेशन हुआ, ठीक है ना, और एवं कांग्रेस का विभाजन हो गया यहीं पर, एवं कांग्रेस का विभाजन हो गया, गरम दल नरम दल में, ठीक है ना, कांग्रेस का विभाजन यहाँ पर हो गया। ये सारी बातें हैं है ना लॉर्ड MINTO के कार्यकाल की, ये हमें समझना है। स्वदेशी आंदोलन, बंग भंग विरोधी आंदोलन, मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुआ था, बहुत इंपॉर्टेंट, ये कई बार सवाल पूछा गया है। मुस्लिम लीग की स्थापना किसने किया था, आगा खान ने किया था। चलिए 1907 में क्या हुआ, सूरत अधिवेशन हुआ और कांग्रेस का विभाजन हो गया, इसमें कांग्रेस नरम दल और गरम दल में विभाजित हो गया। चलिए इसके बाद क्या हुआ, आगे की घटना को देखते हैं।
1909 ईस्वी में, ठीक है ना, 1909 ईस्वी में क्या हुआ कि इंडियन काउंसिल एक्ट आया, ठीक है ना, इंडियन काउंसिल एक्ट आया, ठीक है ना, ये 1909 के नाम से, जिसको हम लोग कहते हैं, ठीक है ना, मिंटो मार्ले सुधार। इनका एक और नाम है मिंटो मार्ले सुधार, ठीक है ना। इसमें ये भी एक तरह से भारत में फूट डालो शासन नीति, जो फूट डालो और शासन करो की नीति का काम किया, मुस्लिमों के लिए अलग सीट का व्यवस्था किया गया। इसको हम लोग आगे चल के देखेंगे, ठीक है ना। अभी मतलब आप ये समझा जाए कि इंडियन काउंसिल एक्ट जो 1909 था, इसने भारत में है ना एक तरह से सेपरेशन, सेपरेशन का ना बीज बो दिया, ठीक है ना। तो चलिए, ये लॉर्ड मिंटो के कार्यकाल में हम लोगों ने क्या देखा, तो सबसे पहले 1906 ईस्वी में क्या हुआ, बंगभंग विरोधी आंदोलन हुए और इसी से रिलेटेड है स्वदेशी आंदोलन। फिर 1906 ईस्वी में ही क्या हुआ, है ना, आ, मुस्लिम लीग की स्थापना हुई, है ना, आगा खां द्वारा। फिर 1907 ईस्वी में क्या हुआ, सूरत में अधिवेशन हुआ कांग्रेस का, वार्षिक अधिवेशन सूरत में हुआ और इसमें कांग्रेस दो धड़ों में बट गया, गरम दल और नरम दल अलग अलग हो गए। फिर 1909 ईस्वी की घटना हम देखते हैं, इसमें क्या हुआ, इंडियन काउंसिल एक्ट आया 1909 के नाम से, जिसको हम लोग दूसरे नाम से जानते हैं मिंटो मार्ले सुधार। चलिए अब हम आते हैं आगे की ओर, लॉर्ड HARDING. अब हम आगे की ओर आते हैं लॉर्ड HARDING. लॉर्ड HARDING का जो कार्यकाल है वो 1910 से लेकर के 1916 के बीच का है। देखते हैं कि इनके कार्यकाल में मेजर इवेंट्स कौन-कौन से हुए, मुख्य घटनाएं कौन-कौन सी घटनाएं हुई। तो पहली घटना इनके कार्यकाल की थी 1911 में क्या हुआ कि जो भारत की जो राजधानी थी अब तक कलकत्ता हुआ करती थी, लेकिन 1911 में ये भारत की राजधानी कलकत्ता से ट्रांसफर होकर के दिल्ली चली गई। यानी कि भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली ट्रांसफर, भारत की राजधानी, ठीक है ना, कलकत्ता से दिल्ली ट्रांसफर, इसको सरल भाषा में आप ऐसे समझें। चलिए, ये तो 1911 की घटना थी। 1911 में ही और क्या हुआ, अभी जस्ट मैंने बात किया हो, दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया, दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया। देखिए जो 1903 की जो दिल्ली दरबार थे वो एडवर्ड सेवेंथ के ये सम्मान में था, और जो दिल्ली दरबार 1911 का जो दिल्ली दरबार था, ये 1911 की घटना है, आप ऐसे समझे, ठीक है ना। इसमें है ना जो पंचम, जो उसके राजा थे जॉर्ज पंचम, ठीक है ना, भारत में यात्रा किए थे, ठीक है ना। चलिए तो हम लिख सकते हैं ब्रिटिश सम्राट, अगर इसको सिंपल भाषा में लिखा जाए तो हम लिख सकते हैं ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज पंचम, ठीक है ना, जॉर्ज पंचम एवं रानी मेरी, उनके साथ जो उनकी क्वीन थी वो मेरी थी, ठीक है ना, कि भारत यात्रा के सम्मान में ये दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था लॉर्ड HARDING द्वारा। और इसी दिल्ली दरबार में, है ना, लॉर्ड HARDING पर बम फेंका गया था, ठीक है ना, वो से हम आगे की वीडियोस में देखेंगे। चलिए इसके बाद क्या हुआ, ये तो अभी दो घटनाएं घटी उन्नीस सौ ग्यारह में, ठीक है ना। एक तो दिल्ली कैपिटल भारत का जो राजधानी वो ट्रांसफर हो गया, और उन्नीस सौ ग्यारह में ही दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया जॉर्ज पंचम के सम्मान में। चलिए इसके बाद हम लोग देखते हैं उन्नीस सौ पंद्रह में क्या हुआ। अब हम आगे की घटना को देखते हैं उन्नीस सौ पंद्रह में क्या हुआ। उन्नीस सौ पंद्रह में क्या हुआ कि मदन मोहन मालवीय द्वारा, है ना, हिंदू महासभा की स्थापना की गई, है ना, मदन मोहन मालवीय द्वारा, मदन मोहन मालवीय द्वारा, ठीक है ना, हिंदू महासभा की स्थापना की गई। चलिए ये तो पहला बात हुआ उन्नीस सौ पंद्रह में। फिर उन्नीस सौ सोलह में क्या हुआ, ठीक है ना, उन्नीस सौ सोलह में बीएचयू बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना की गई। तो ये लॉर्ड HARDING के कार्यकाल के मेजर इवेंट्स थे भारत के अंदर में। चलिए अब हम लोग आगे बात को लेके चलते हैं लॉर्ड CHEMSFORD. अब हमारा जो नेक्स्ट जो गवर्नर सॉरी जो वायसराय थे वो लॉर्ड CHEMSFORD, इनका जो कार्यकाल था उन्नीस सौ सोलह से लेकर के उन्नीस सौ इक्कीस तक के कार्यकाल था। चलिए देखते हैं कि लॉर्ड CHEMSFORD के कार्यकाल में कौन कौन सी घटनाएं घटित हुई। तो चलिए उन्नीस सौ सोलह में क्या हुआ, भारत में होम रूल लीग, ठीक है ना, भारत में होम रूल लीग की शुरुआत किया गया, ठीक है ना, लीग की शुरुआत किया गया किसके किसके द्वारा, तो इसके दो स्टार्टर थे, एक थे तिलक और एक थे एनी बेसेंट द्वारा। चलिए यानी कि भारत में होम रूल की शुरुआत किया गया तिलक और एनी बेसेंट के द्वारा। यह घटना उन्नीस सौ सोलह की है और ये लॉर्ड CHEMSFORD के वायसराय के आ, होते हुए ये घटना घटी। चलिए बात को हम आगे लेके बढ़ते हैं। उन्नीस सौ सोलह में ही क्या हुआ, चलिए उन्नीस सौ सोलह में ही क्या हुआ कि कांग्रेस, ठीक है ना, कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग जो पहले एकदम अलग अलग थे, ठीक है ना, मुस्लिम लीग के बीच समझौता हुआ, के बीच लखनऊ समझौता हुआ, ठीक है ना, लखनऊ समझौता हुआ, ठीक है ना, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच, है ना, लखनऊ समझौता के नाम से ये जाना गया। चलिए इसके बाद हम लोग आगे देखते हैं उन्नीस सौ सोलह में ही एक और घटना घटी पूना में, ठीक है ना, पूना में महिला आप ऐसे समझे, विश्वविद्यालय, महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। ये घटनाएं, ये सभी घटनाएं 1916 की है। चलिए 1917 में क्या हुआ, देखिए शिक्षा से संबंधित सैडलर बहुत इंपॉर्टेंट है, सैडलर आयोग का गठन किया गया, सैडलर आयोग का गठन किया गया, ठीक है ना। और ये सैडलर आयोग का संबंध किस चीज से है, तो शिक्षा में सुधार हेतु। शिक्षा में अभी देखिए, अभी हम लोगों ने रैले कमीशन को देखा है, तो रैले कमीशन का संबंध यूनिवर्सिटी लेवल के शिक्षा से था, जबकि सैडलर आयोग का संबंध पूर्ण यानी कि प्राइमरी से लेकर के और यूनिवर्सिटी लेवल तक के है ना जो शिक्षा थी, तो संपूर्ण शिक्षा से सैडलर आयोग का संबंध था। ये केवल ऊंची शिक्षा से रिलेटेड नहीं था, ये प्राइमरी शिक्षा से लेकर के ऊंची शिक्षा तक से इसका संबंध था। तो सैडलर आयोग का गठन किया गया। सैडलर आयोग का संबंध किससे है, तो शिक्षा में सुधार हेतु। चलिए, और ये गठन किया गया 1917 ईस्वी को। इसके बाद देखिए 1917 ईस्वी में और क्या-क्या घटनाएं घटी, तो इसमें चंपारण आप बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ ये 1917 का ये सर्वाधिक इंपॉर्टेंट ये घटना था, गांधी जी द्वारा चंपारण सत्याग्रह किया गया 1917 ईस्वी में, ठीक है ना। ये गांधी द्वारा चंपारण सत्याग्रह किया गया 1917 ईस्वी में। चलिए बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। 1918 ईस्वी में क्या हुआ, चलिए तो खेड़ा है ना, देखिए 1917 में हुआ है चंपारण में, और 1918 में खेड़ा एवं अहमदाबाद, अहमदाबाद आप ऐसे समझिए सत्याग्रह हुआ, ठीक है ना। यानी कि खेड़ा और अहमदाबाद सत्याग्रह का संबंध किस साल से है, तो 1918 से है। इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिएगा 1919 में क्या हुआ, रॉलेट एक्ट आया है ना, ये बहुत ही बदनाम ये एक्ट था, रॉलेट एक्ट आया, ठीक है ना। जालियांवाला बाग कांड हुआ, जालियांवाला बाग कांड हुआ, ये सब ये सॉरी बाग है, जालियांवाला बाग, इसमें मतलब मासाकर हुआ, नरसंहार हुआ, आप इसको सरल भाषा में ऐसे समझे। रॉलेट एक्ट आया उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में, उन्नीस सौ उन्नीस में ही क्या हुआ, तो जालियांवाला बाग नरसंहार हुआ। और 1919 में ही भारत सरकार अधिनियम आया, भारत सरकार अधिनियम 1919 में आया। ये सारी जो घटनाएं हैं वो लॉर्ड चेम्सफोर्ड के आ, समय की घटनाएं हैं। चलिए इसके बाद हम लोग आगे देखते हैं, नेक्स्ट हमारा क्या है, 1920 में अब हम लोग प्रवेश कर गए हैं। 1920 में क्या हुआ, तो 1920 में आपका अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना हुई, ठीक है ना, एएमयू, ए शॉर्ट में कहते हैं, एएमयू की स्थापना 1920 में हुई, ठीक है ना। और क्या हुआ 1921 में क्या हुआ, अभी 1920 में ही असहयोग आंदोलन, ठीक है ना, 1920 में ही असहयोग आंदोलन शुरू किया गया।
चलिए तो बच्चों ये अभी तक हम लोगों ने क्या देखा कि ये लॉर्ड CURZON से लेकर के लॉर्ड CHEMSFORD के बीच जो भी वायसराय भारत में हुए, जैसे कि लॉर्ड हम लोगों ने CURZON देखा, MINTO देखा, HARDING देखा और हम लोगों ने CHEMSFORD देखा। ये चार जो इंपॉर्टेंट जो वायसराय हैं भारत में हुए और इनके कार्यकाल के दौरान कौन कौन सी मेजर घटनाएं घटी, है ना, हम लोग हम लोगों ने इस चीज को देखा। लेकिन आपका ये जो वायसराय का अभी एक वीडियो और, और शेष है, उस वीडियो में हम लोग उन्नीस सौ सैंतालीस तक के जो भी वायसराय भारत में हुए, ठीक है ना, हम उनको देखेंगे। तो आज का वीडियो की बात आ, कैसा आपको रहा, इसमें और क्या इंप्रूवमेंट किया जा सकता है, आप अपने विचार को जरूर कमेंट बॉक्स में दें। आज की बात बस इतना ही। Thank you very much.